नमस्कार, मैं हूं जयकिशन। फिलहाल हम जो खड़े हैं सीकर कल्याण अस्पताल की मॉर्चुरी के बाहर खड़े हैं और यहां आप देखिए लगातार जो राजू ठेठ के समर्थक है और सीकर के आम लोग जो है वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। जिस तरह से फायरिंग कर दी गई उससे लोगों में आक्रोश है, भारी गुस्सा है। इसमें कुछ राजू ठेठ के परिवार के लोग हैं, कुछ आम जन है सीकर के जो काफ़ी शॉक्ड है इस इंसिडेंट के बाद में। खुद जो लाडनू विधायक है कांग्रेस से है मुकेश भाकर यहाँ पहुंचे हुए, राजस्थान यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट यूनियन के प्रेसिडेंट निर्मल चौधरी भी यहाँ पर है हमारे साथ में। हम सबसे पहले मुकेश जी से बात करते हैं। आपकी सरकार है मुकेश जी, कांग्रेस की सरकार है और दिन दहाड़े सीएलसी जो कि एपिसेंटर है कोटा के बाद में कोचिंग का, वहाँ तीस चालीस राउंड फायरिंग हो जाती है। राजू ठेठ की तो जान जाती है, एक आम व्यक्ति ताराचंद की भी जान चली जाती है। आपकी सरकार आके लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रही?
देखिए, ये पूर्णतया इंटेलिजेंस का, लॉ एंड ऑर्डर का, सरकार का पूर्णतया फेलियर है। ये घटना में कौन मरे हैं उससे ज़्यादा इस बात की इम्पोर्टेंस है कि कहाँ इस घटना को अंजाम दिया गया है और किस तरीके से खुले आम हवा में हथियार लहराते हुए अपराधी यहाँ से निकले हैं। राजू ठेठ की हत्या हुई है, साथ में एक ताराचंद कड़वासरा जो अपने बच्चे से मिलने यहाँ आया था, उस व्यक्ति की हत्या हुई है। चाहे लोग ये कह रहे हैं कि अपराधी थे, तो अपराधी है, उनको सजा कानून देगा, न्याय देगा, अपनी जेल काटेगा आदमी, कानून से जिस तरह से रियायत मिलेगी या जो सजा कानून न्याय देगा वो स्वीकार करेगा। लेकिन किस तरीके से एक पोस्ट एरिया में, जिस कोचिंग संस्थान जिसका नाम पूरे भारतवर्ष में, पूरे भारत के लोग यहाँ, बच्चे यहाँ पढ़ने आ रहे हैं, न केवल राजस्थान के, तो और एक ताराचंद कड़वासरा जी जो नागौर निवासी हैं, उनकी हत्या हुई है, वो अपनी बेटी से मिलने आ रहे थे और किस तरीके से विचलित, हृदय विचलित करने वाली जो फोटोज वायरल हुई है, वो अपने पिताजी रोड पे उनके मरे पड़े हैं, वो मिलने आई है बाहर और वो जब बाहर निकल के कोचिंग से देख रही है उसके फादर सामने मरे पड़े हैं। तो ये पूर्णतया फेलियर है। पुलिस क्या कर रही है? आठ, पहले आठ महीने के बच्चे का यहाँ किडनैप हुआ और जो सीकर है इस राजस्थान में जयपुर के बाद मैं कहूँगा कि सबसे विकसित जिलों में है, हेडक्वार्टर है, यहाँ कोचिंग्स है, जो हॉस्पिटल्स है, उसके अलावा डिफेंस है और एक आम व्यक्ति यहाँ आकर इस सीकर में बसना चाहता है जो आसपास का, चाहे नागौर का है, चाहे चूरू का है, चाहे झुंझुनू का है, कि एक जयपुर के नज़दीक और एक विकसित जगह है और उस जगह इस तरह की घटना को अंजाम देना, ये कहीं भी कानून व्यवस्था का और पुलिस का होना इस राजस्थान में नहीं दिखाता है। पुलिस को जब दो महीने से यहाँ अपराधी घूम रहे थे, जब उन्होंने ये नहीं कि आए और हत्या करके चले गए, कहीं सड़क पे गोली मार दी है, तो वो किस तरीके से उस दो महीने से यहाँ रह रहे थे, पुलिस क्या कर रही है, क्यों उनकी इंटेलिजेंस फेलियर रहा कि इस तरह से गैंगवार की घटना हो सकती है। और जो अब तक करें हमने चिन्हित कर लिया है, तो चिन्हित तो वो खुद अपनी पहचान बता के गए खुलेआम सड़क से जब निकले हैं वो तो फायर फायर करते हुए, हथियार लहराते हुए वो वहां से निकले हैं। तो कहाँ पुलिस ने अब तक क्या किया है? पुलिस की गाड़ी पे फायर करके वो निकल गए हैं। तो पुलिस सो रही है, कानून व्यवस्था क्या कर रही है राजस्थान में, ये मुझे समझ नहीं आता। ये छोटी घटना नहीं है कि जिस जगह ये घटना हुई है, जो लोग मारे गए हैं, ये छोटी घटना नहीं है। प्रशासन अब तक जो ताराचंद कड़वासरा जी के परिजन है उनसे मैं मिलने गया हूँ, कोई बात करने नहीं आए उनसे, उनको कह रहे हैं जाइए सब ले जाइए जाके वहाँ आप दाह संस्कार कर दीजिए। ये यहाँ जो लोग बैठे इनसे कोई बात करने नहीं आया है। तो आप सिर्फ ये ये बता के कि मरने वाला अपराधी था, इस तरह से आप अपना पल्ला नहीं झाड़ सकते। इनके परिजनों से, राजू ठेठ के परिजनों से और जो ताराचंद कड़वासरा जी इनके परिजनों से, इनसे बात करके इनकी जो मांगे हैं, जिस बात पे ये धरना दे रहे हैं, उस बात को मानना पड़ेगा। और हम लोग चाहे इसके लिए कितने भी दिन लगे, उन मांगों पे बात नहीं हुई, अपराधी नहीं पकड़े गए, हम लोग ये धरना नहीं खत्म करेंगे। और ये चाहे कितने ही दिन हमें करना पड़े, दाह संस्कार नहीं होगा। प्रशासन ये सोच रहा है कि यहाँ ये लोग बैठे हैं और आज रात तक हम नहीं जाएंगे बात करने तो सुबह तक दाह संस्कार, दाह संस्कार नहीं होगा। और इसका जिम्मेदार प्रशासन होगा, जिला प्रशासन होगा, राजस्थान प्रशासन होगा।
मुकेश जी देखिए, सामने तो कोई ये बात कर नहीं रहा, लेकिन पीठ पीछे जो कहते हैं कि आ, क्योंकि आपकी जाति से आने वाले थे जो यहाँ पे पीड़ित थे, निर्मल मिलने भी गए थे, पैर छूने गए थे, चौंतीस मुकदमे दर्ज हैं, उनके लिए मुकेश भाकर तो आ जाता है नागौर से, लेकिन यहाँ के स्थानीय विधायक आपकी सरकार के और लोग नहीं आते, कहते कि हम एक जिसके खिलाफ चौंतीस मुकदमे वहाँ हम क्यों आए, सामने तो नहीं कहते। लेकिन आप क्या एक ऐसा व्यक्ति जिसको चौंतीस मुकदमे दर्ज हैं, आपने सही कहा कि कानून तय करेगा अपराधी था या नहीं था, लेकिन वहां ना आप ही के पार्टी के जो लोगों पीठ पीछे जो है वो आपका क्रिटिसिज्म कर रहे हैं।
सामने बोलो ना जो ये बात कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि चौंतीस मुकदमे थे तो जेल काटी ना अगले आदमी ने, बरी करा मुकदमों में, कोर्ट ने बरी करा, कोर्ट से ऊपर है क्या यहाँ हिंदुस्तान में कुछ नहीं है। और जाति की क्या बात है, आज ये sikar जहां मैं पढ़ा हूँ, मेरा यहाँ मैं पैदा भले ही नागौर में हुआ हूँ, मेरा तीसरी क्लास से लेकर बारहवीं तक यहाँ, और जो मैंने राजनीति करी है यहाँ के युवाओं का, इन सब का मेरे साथ बड़ा योगदान रहा है। तो आप ये कहो कि जाति की वजह से और चौंतीस मुकदमे, तो मुकदमों के फिर आप जिन पे मुकदमे रोड पे लाके मार दीजिए, उनको अपराधियों को सौंप दीजिए, पुलिस क्या कर रही है? तो जो प्रोपोगंडा बनाया जा रहा है उससे नहीं डरेंगे एक पल भी। और जो जो ये बात कह रहे हैं जो जनप्रतिनिधि, वो सामने आके बोले,
देखिए, भारत जोड़ो यात्रा कल भारत जोड़ो यात्रा कल यहाँ प्रवेश कर रही है। राहुल गांधी जी अहिंसा का मैसेज दे रहे हैं, ये यात्रा अहिंसा के लिए निकाल रहे हैं। राहुल गांधी पूरे देश में जो अहिंसा, जो तनाव बढ़ रहा है उसके खिलाफ निकाल रहे हैं। लेकिन जहां कांग्रेस की सरकार है, सिरोही के अंदर एक दलित को मार दिया जाता है, वहां आज इंटरनेट बंद कर दिया गया है। धौलपुर के अंदर फायरिंग हो जाती है, चौबीस राउंड फायर होता है, वहां पर भी लूट हो जाती है। फिर आज का ये इंसिडेंट, आपकी सरकार है मुकेश जी, देखिए सवाल इसलिए आप पे ज्यादा कठोर पूछे जा रहे हैं क्योंकि सरकार आपकी है। जब एमएलए की नहीं सुनी जा रही तो आम व्यक्ति क्या आपकी सरकार से अपेक्षा करेगा?
देखिए, राहुल जी आ रहे हैं, राहुल जी ने क्या कहा है कि मैं अहिंसा के लिए अपनी यात्रा निकाल रहा हूँ। वो कह रहे हैं ड्रो मत, आज इस तरह से हत्या कर दी जाती है, कल दूसरा आदमी यहाँ मरेगा तो कोई नहीं बोलेगा। तो इस तरीके से आप चाहोगे कि दूसरे के घर में लोग मरते रहें और हम लोग अपना शांति से बैठे रहेंगे, तो मरना उनको भी पड़ेगा। जो लोग आज ये सोच रहे हैं कि हम बुराई करके अपना पल्ला झाड़ सकते हैं, हम ये कहते हैं कि अपराध मुक्त राजस्थान होना चाहिए। जिस आदमी की हत्या हुई है उसको आप किस जगह हुई है आप ये सोचिए, ये छोटी घटना नहीं है। सीकर क्या कोचिंग संस्था है, पोस्ट इलाका, वहां आके और जो ताराचंद कड़वासरा वो कौन था, उसकी क्या गलती थी? उसको यूं ही मानेंगे कि एक आदमी, उसके आदमी की कोई जान की कीमत नहीं है। उस पर खुलेआम उसकी गाड़ी छीनी जाती है, बेटी मिलने आ रही है, वो अपने बाप को सामने मरा हुआ पाती है। तो आप जो एक प्रोपागेंडा बनाया जा रहा है लोगों द्वारा, और उस पर हम कहीं विचलित नहीं होंगे। जो टैग इनको लगाना वो लगा दो, लेकिन न्याय कीमत हर आदमी के जान की है और उस पर हम अडिग है, उस बात पे बैठे रहेंगे। राहुल गांधी जी की जो यात्रा आ रही है उसका हम स्वागत करते हैं, लेकिन इस तरह से लोगों को मरने के लिए नहीं छोड़ सकते। वो वो खुद से
मुख्यमंत्री ही गृह मंत्री है मुकेश जी, आपको क्या लग रहा है कि फुल टाइम होम मिनिस्टर की जरूरत है या कहाँ फेल हो रहा है? क्योंकि राजस्थान में बहुत सामान्य हो गया। परसों आपने जयपुर में पढ़ा होगा गैंग वॉर के अंदर, वहां भी एक हत्या हो गई, उसके बाद में आज यहाँ सीकर में हो जाती है, कुछ दिन पहले नागौर हाईकोर्ट के अंदर आप ही के जिले में, गृह जिले में हो जाती है। बैक टू बैक हो रही है कि कांग्रेस सरकार लॉ एंड ऑर्डर में फेल मान ली जाए और आप खुद इतना परेशान नजर आए तो आम आदमी क्या स्थिति होगी?
पूर्णतया फेलियर है लॉ एंड ऑर्डर का। अब चाहे किसी को गृह मंत्रालय दे या गृह मंत्रालय मुख्यमंत्री जी पास में रखें, इस राजस्थान को अपराध से बचाए, ये मांग मैं कर रहा हूँ। खुलेआम नागौर में कोर्ट के अंदर गोली मार दी जाती है, आठ साल के बच्चे का किडनैप होता है, और आज की ये घटना, ये छोटी घटना ही नहीं है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि पूर्णतया लॉ एंड ऑर्डर फेल, फेलियर है। चाहे गृह मंत्रालय मुख्यमंत्री जी पास में रखें, किसी दूसरे को दें, ये राजनीतिक बातें हैं, लेकिन कानून का राज राजस्थान में कायम होना चाहिए। जो अच्छे अधिकारी हैं उनको ठंड में लगा दिया जाता है, और जो आ, सिर्फ जो यहाँ दलाली करते घूम रहे उन लोगों को यहाँ पोस्टिंगें दी जा रही है। कौन कौन जिम्मेदार है इस बात का? और इसीलिए ये फेलियर हो रहा है।
देखिए, आपने बिल्कुल सही मुद्दा उठाया कि यार राजस्थान के अंदर ये एक बड़ा ट्रेंड देखने को मिला है, पोस्टिंग बिल्कुल पॉलिटिकल प्रेशर में हो रही है, मेरिट को साइड में रख दिया गया है और जमीनों पे कब्जे, अवैध धंधों में कहीं ना कहीं एमएलए के चाहे किसी पार्टी के और नेताओं के नाम दोनों पार्टियों से आते हैं। क्या आप कैसे देखते हैं, क्या सोल्यूशन है इसका?
देखिए, सब राजनीतिक बातें, इन पे हम चर्चा करेंगे। हाल फिलहाल जो आज की ये बात है, जो इनके परिजन बैठे हैं, जिस दुख से जो लोग गुजर रहे हैं, दो हत्याएं हुई है, पूरा सीकर सहमा हुआ है, सदमे में है, डरा हुआ है, उस पर पुलिस प्रशासन को और सरकार को कुछ करना चाहिए ताकि उनका भरोसा राज पे बने और कानून पर बने।
क्या डिमांड है आपकी? मेरा आखिरी सवाल।
मेरी डिमांड ये है कि राजू ठेठ के परिवार के जो लोग हैं जो आज डरे हुए हैं, उनको सुरक्षा मुहैया कराई जाए, अपराधियों को पकड़ा जाए, और जो ताराचंद कड़वासरा जी उनके भाई धरने पे बैठे हैं, वो ये कह रहे हैं कि हमारी परिवार जो मरे हैं उनके तीन बेटियां और एक बेटा, वो एकमात्र आदमी उस परिवार में कमाने वाला था, एक नौकरी उनको मिले और मुआवजा मिले, ये मांगे। इन पे प्रशासन जितनी जल्दी परिवारजन, और मैं बात करने नहीं जाऊंगा, हम लोग यहाँ राजनीति नहीं करने आए, परिवार बात करने भी जो प्रशासन से बात होगी वो परिवारजन करेंगे और जो वीर तेजा सेना और यहाँ जो समिति बनी हुई है वो बात करेंगे उस बात के लिए। हम लोग बात करने नहीं जाएंगे वहाँ, हमको दलाली कर लेनी है। जो बात यहाँ होगी वो सबके सामने होगी, इनके परिवारजन संतुष्ट नहीं होंगे जब तक ये धरना खत्म नहीं होगा।
निर्मल चौधरी भी हमारे साथ में राजस्थान यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष है। निर्मल, दिन दहाड़े दुष्कर्म और आज की ये घटना है, आप किस तरह से देखते हैं इसको?
ये बिल्कुल ही एक विचलित करने वाली, मन को विचलित करने वाली, उस बॉडी को दे, देखिए, उन वीडियो फुटेज को देखिए, एक बेटी के सामने एक बाप कैसे मरा हुआ मिला, जो बेटी अपना भविष्य बनाने के लिए यहाँ sikar आई है, यहाँ पढ़ने लिखने के लिए कितने स्टूडेंट भारत से, पूरे भारत से यहाँ लोग पढ़ने के लिए आते हैं। जब ऐसी घटनाएं होगी तो कौन यहाँ पढ़ने लिखने आएगा और को इस प्रदेश और देश का कैसे भविष्य किस ओर जाएगा, किस दिशा में जाएगा, ये लोगों के सामने रहेगा। तो इसके खिलाफ हमारी लड़ाई है। हम किसी, हम किसी कोई गैंगस्टर के, किसी बदमाश के, उनके पक्ष में आके यहाँ नहीं बैठे हैं। हम लोग यहाँ न्याय के लिए आके बैठे हैं कि जनता को न्याय मिले। इस प्रकार से खुलेआम दिन दहाड़े गोलियां चलाएंगे, मारेंगे, हत्याएं होगी, तो इस प्रदेश की जनता फिर नेताओं में क्या भरोसा रखेगी, क्या किसको लीडर मानेगी? लीडर, लीडर जो अपने आप को मानता है वो नेतृत्व करे, अपनी जनता का बचाव करे, उनकी हक की अधिकार की बात करे, वो लीडर है।
तो देखिए, थे निर्मल चौधरी हमारे साथ में। आप मुकेश भाकर जो है, इनका एक इमोशनल अटैचमेंट है sikar से, यहाँ इन्होंने अपनी पढ़ाई करी है। आप इनके आक्रोश को आप देखेंगे तो समझ सकते हैं कि राजनीति से ऊपर उठकर जो है वो इस मामले को उठा रहे, लेकिन सवाल उठेंगे क्योंकि सरकार इन्हीं की है, ये कांग्रेस के विधायक है और इनके कह रहे हैं यहाँ पे जो इनकी डिमांड है। देखिए, राजस्थान में बहुत सारी घटनाएं हुई, दिन की शुरुआत होती है, आपको खबर मिलती है कि sikar के अंदर दिन दहाड़े पचास साठ गोलियां चल जाती है, प्रोफेशनल शूटर्स रेकी कर रहे थे। धौलपुर के अंदर चौबीस राउंड फायरिंग हो जाती है आरोपियों और पुलिस के बीच में। खुदा का खास्ता पुलिस ने बुलेट जैकेट पहन, बुलेट प्रूफ जैकेट पहने हुए थे, जिसके कारण बच गए पुलिस वाले, वरना वहां भी एक गंभीर घटना हो सकती थी। सिरोही में एक दलित परिवार जो है वो न्याय के लिए इंतजार कर रहा है, वहां इंटरनेट बंद कर दिया गया है, न्याय को लेकिन अभी नहीं खोला गया है, चालू किया गया है। वहां सिरोही की घटना है। गंगानगर के अंदर जो है लालगढ़ जाटान गांव के अंदर एक नौ साल की बच्ची के रेप करके हत्या कर दी जाती है। वहां परिजन डिमांड कर रहे हैं कि एसएचओ का नेग्लिजेंस था, उनको हटाया जाए। और परसों जयपुर के अंदर, राजधानी के अंदर भी एक गैंग वॉर देखने को मिला, जिसके अंदर एक गैंग के व्यक्ति ने दूसरे गैंग को मार दिया। तो राजस्थान जो है शांतिप्रिय प्रदेश था, शांति के लिए जाना चाहता था। जब सवाल करते हैं सरकार से तो वो अपना जो है इससे सवाल से अपना जो है मुख मोड़ लेती है, चेहरा मोड़ लेती है और ये जवाबों के सवालों के जवाब कभी भी नहीं मिल पाते। कैमरा पर्सन मनीष कुमार के साथ जयपुर से, अ, sikar से जयकिशन शर्मा, rajasthan Tak.
मैं तो वहाँ जाकर आया, लोगों में इतना टेरर है आप
हेलो, ओके, मैं कर लेता हूँ, मैं कर लेता हूँ।
एक बार फिर से फिर से रिकॉर्ड।
हाँ?
थोड़ा थोड़ा पीछे हो गई।
थोड़े थोड़े पीछे किसको, थोड़े थोड़े भैया, थोड़े से थोड़े थोड़े खिसक जाओ। गिराओ कर यार।